पहले तो आप एक चीज़ देखिए, ये जो फिलिप्स का 32 इंच एलईडी टीवी है ना, इसके अंदर ये प्रॉब्लम है। तो अगर आपके टीवी के अंदर भी ऐसा ही प्रॉब्लम आए तो उसको कैसे हम रिपेयर करेंगे या इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे, वही चीज़ आज की इस वीडियो के अंदर आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। उससे पहले इसके बारे में और भी थोड़ा सा जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा। पहले तो ये प्रॉब्लम आपने देखा, लेकिन जब इसके साथ कोई भी एक्सटर्नली इनपुट करता हूँ सिग्नल, जैसे कि इसके साथ जब कोई सेट टॉप बॉक्स को कनेक्ट करता हूँ तो इसके अंदर साउंड जो है ना वो प्रॉपर हमें मिल रहा है, लेकिन डिस्प्ले पर ऐसा ही आ रहा है, कुछ भी पिक्चर हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो इस समस्या को दूर करने के लिए हमें एक मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा और मॉडिफिकेशन आपको कैसे करना है वो आपको कैमरे के जरिए नहीं पता चलेगा, इसलिए हम अपने माइक्रोस्कोप को इस्तेमाल करेंगे। पहले तो आप देख लीजिए कि इसके अंदर जो पैनल लगा हुआ है ना, वो पैनल कितने नंबर के। उससे पहले मैं आपको और एक छोटा सा जानकारी देना चाहूंगा। अगर किसी भी टीवी के अंदर ऐसा प्रॉब्लम आए ना, इसका मतलब इसका बैकलाइट सही है, पैनल के अंदर कुछ गड़बड़ी के वजह से यहाँ पे पैनल के ऊपर कोई पिक्चर या ग्राफिक्स नहीं बन पा रहा है। तो इस तरीके से जब भी आप टैप करके आप देखोगे इसे व्हाइट व्हाइट धब्बा धब्बा आ रहा है, ये 100% पैनल का ही प्रॉब्लम होते हैं। तो कुछ कुछ पैनल रिपेयर हो जाती है, कुछ कुछ पैनल रिपेयर नहीं हो पाती है। 90% केसेस में ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं, लेकिन जिसके अंदर सिंगल कॉप वाला कॉप आईसी लगा हुआ है उसके अंदर 10% चांसेस रहता है इस वाली प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो चलिए हम सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि इसके अंदर कोई पहले से काम किया है कि नहीं, उसके बाद हम आगे की प्रोसेस देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस टीवी के अंदर ये देखिए सिंगल कॉफ आईसी वाला पैनल लगा हुआ है, जिस पैनल का नंबर आपको यहाँ पे साफ साफ दिखाई देगा L S C three two zero A N one zero H zero two, ये इसका पैनल का नंबर है और इसके अंदर सिंगल वाला कॉफ आईसी लगा हुआ है। तो जब भी हम लोगों को ऐसा प्रॉब्लम आती है किसी भी पैनल के अंदर, तो सबसे पहले हमें पैनल के अंदर वोल्टेजेस कितना कितना और कहाँ पे कहाँ पे बन रहा है ये हमें चेक करना पड़ेगा। इसके लिए हम अपने मल्टीमीटर को यहाँ पे रखता हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि कितना वोल्टेज कहाँ पे हमें मिल रहा है। तो अभी अपने मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पर सेट करा हूँ। तो हमें कोई भी पैनल को या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान को रिपेयर करने के लिए सबसे पहले तो इसका मेन सप्लाई चेक करने होते हैं, क्योंकि ये हमारा पैनल 12 वोल्ट में ऑपरेट होती है। इसके लिए हमने इनपुट 12 वोल्ट हम मेजरमेंट करेंगे। यहाँ पे देखिए 12.26 वोल्टेज इनपुट हो रहा है। यहाँ पे फ्यूज लगा हुआ है, फ्यूज के एक साइड, फ्यूज के दूसरे साइड पे भी हमारा सेम वोल्टेज आना चाहिए। यहाँ पे देखिए 12.27, यानी कि इसके अंदर तो पावर सप्लाई इनपुट हो रही है। और उसके बाद हमें जो बेसिक वोल्टेजेस होते हैं V D D, V on, three point three volt, ये सारे वोल्टेज हम लोग एक बार चेक कर लेता हूँ। पहले तो यहाँ पे वी इन 12 वोल्ट के लिए ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे वी इन वोल्टेज मौजूद है। उसके बाद यहाँ पे एच वी इन वोल्टेज है, तो ये भी मैं चेक कर लेता हूँ। एच वी इन यहाँ पे एच वी इन वोल्टेज यहाँ पे नहीं मिल रहा है, मतलब यहाँ पे वोल्टेज मिसिंग है। उसके बाद ए वी डी डी वोल्टेज हम चेक करेंगे 15 वोल्ट के लिए, तो यहाँ पे ए वी डी डी का पॉइंट है, यहाँ पर भी वोल्टेज मिसिंग है। उसके बाद वी सी सी जो 1.8 वोल्ट होता है वो हम चेक करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे देखिए 1.8 वोल्ट मौजूद है, यानी कि यहाँ पे 1.8 वोल्ट बन रहा है। उसके साथ साथ वी सी सी 3.3 वोल्ट हम चेक करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे वी सी सी 3.3 वोल्ट मौजूद है, यानी कि ये भी वोल्टेज बन रहा है। उसके बाद वी ऑन वोल्टेज हम चेक करेंगे, यहाँ पे वी ऑन वोल्टेज भी नहीं है। इसका मतलब मुझे पता चला कि इसके अंदर टोटल तीन वोल्टेज मौजूद है, बाकी सारे वोल्टेज मिसिंग है। पहला वोल्टेज 12 वोल्ट हमारा पावर सप्लाई हो गया, दूसरा वोल्टेज हो गया 3.3 वोल्ट और तीसरा वोल्टेज हो गया 1.8 वोल्ट। ये तीन वोल्टेज के अलावा कोई भी वोल्टेज हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और ऐसा कंडीशन में खास करके ये वाली पैनल के अंदर पैनल का इंटरनली शॉर्ट हो जाने के वजह से ऐसा होती है। तो इस टाइप का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें थोड़ा सा यहाँ पे जो ckv line होता है, ckv line को कट करके देखना पड़ता है। तो हमें इस कॉफ आईसी के अंदर दो साइड में ckv line होता है, इस साइड में चार कनेक्शन होता है, इस साइड में चार कनेक्शन होता है। तो हम सबसे पहले लेफ्ट साइड का चार कनेक्शन को कट करके देखेंगे कि हमारा पिक्चर सही से बन रहा है कि नहीं। अगर ये हमारा पिक्चर सही हो जाए तो हम इसको कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। लेकिन हमको ये जो कट करने का जो प्रोसेस है ना, आपको कैमरे पे देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए कट करने का तरीका मैं आपको माइक्रोस्कोप के ज़रिए दिखाने वाला हूँ। तो चलिए कटिंग का प्रोसेस अभी चालू करते हैं। तो हमने कॉफ आईसी का जो ckv line है ये हमने लेफ्ट साइड का कट कर चुका हूँ और अब मैं इसको टेस्ट करके एक बार चालू करके देख लेता हूँ कि हमारा ये लेफ्ट साइड कट करने के बाद पिक्चर बन रहा है कि नहीं। तो हमें इसी से ही पता चल जाएगा कि हमारा पैनल का जो नो पिक्चर का नो ग्राफिक्स का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। इसीलिए मैं जल्दी से इसके अंदर लाइन देकर आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए टीवी के अंदर लाइन आ चुका है। टीवी के अंदर लाइन आने के बाद अभी मैं इसके अंदर पावर सप्लाई देता हूँ और देखता हूँ कि ये पिक्चर बना पा रहा है कि नहीं। और मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ रिमोट के ज़रिए। ये देखिए स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है, लेकिन फिर से देखिए वही प्रॉब्लम है, ये सॉल्व नहीं हुआ है। इसका मतलब है कि हमें लेफ़्ट साइड को फिर से जोड़ के राइट साइड का जो ckvtrack है उसको कट करना पड़ेगा। तो चलिए जल्दी से ये भी काम कर लेता हूँ।
यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हो कि सबसे पहले तो हमने यहाँ पे कट करा था, लेकिन ये पैनल के अंदर फिर भी पिक्चर नहीं बन रहा था। फिर मैंने इसको फिर से वहीं से जोड़ के इस साइड मैंने काटा हूँ। अब बात आती है कि आपको कौन से नंबर का ट्रैक्स को कट करना है। इसके बारे में अगर आप जानकारी या डेटा सेट डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे website W W W dot Dip Electronics LAB dot com पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आपको इस नंबर का और इससे मिलते जुलते जो भी पैनल्स होते हैं ckv line के कट की अगर पहचान करना हो तो उसके लिए डेटा सेट हमारे वेबसाइट पर फ्री में मिल जाएंगे, कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आप चेक कर लेता हूँ कि हमारा ये मॉडिफिकेशन का काम कंप्लीट हुआ है या सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं। इसके लिए हमें इसके अंदर पावर देना पड़ेगा। तो पावर देने के लिए मैं यहाँ पे एसी कॉर्ड लगा देता हूँ। एसी कॉर्ड लगाने के बाद हम अब देखते हैं यहाँ पे इंडिकेटर जल रहा है, मतलब अभी हमारा टीवी स्टैंड बाई पोजीशन में है। अब इसको स्टैंड बाई से रिलीज करने के लिए हमारा ये रिमोट रिमोट को प्रेस करेंगे। अब देखते हैं, ये देखिए फिलिप्स लिखा आ चुका है। मतलब हमारा जो प्रॉब्लम था कि पिक्चर नहीं बन रहा था, मतलब एक तरीके से कोई भी ग्राफिक्स हमें नहीं दिखाई दे रहा था, ये प्रॉब्लम हमने मॉडिफिकेशन करके ठीक कर दिया हूँ। ऐसा प्रॉब्लम हमें बहुत सारे देखने को मिलता है। अगर आपके पास ऐसा कोई प्रॉब्लम आए और उस टीवी के अंदर सिंगल कॉप का ऐसे लगा हुआ हो तो आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से काम कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे मैं एक वार्निंग देना चाहूँगा कि अगर आपके पास माइक्रोस्कोप नहीं है तो आप इस तरीके से काम घर पर ट्राई मत कीजिएगा, नहीं तो आपको जो ट्रैक्स को जोड़ने का काम जो है ना, कट तो कर दोगे, लेकिन कट करने के बाद अगर आपके पिक्चर नहीं बनता है तो उसको जोड़ने के लिए अपन खाली आंखों से नहीं कर पाओगे। इसलिए अगर आपके पास माइक्रोस्कोप है या आपके पास इसके एक्सपीरियंस है तो आप कर सकते हो, नहीं तो आप अपने घर पे ट्राई मत कीजिएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये मॉडिफिकेशन का वीडियो बहुत ही पसंद आया है, तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। और अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई जल्दी किया जाएगा। और इसी प्रकार के वीडियो आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।